2.4.2 विलयन के प्रकार, टाइप्स ऑफ अ सॉल्यूशन। विलयन में उपस्थित विलेय पदार्थ की मात्रा के आधार पर विलयन को वर्गीकृत किया जा सकता है। आइए इसे क्रियाकलाप द्वारा समझें। क्रियाकलाप चार, दो बीकर में 100-100 ml जल लें। एक बीकर में एक चम्मच नमक तथा दूसरे में एक चम्मच शक्कर डालें तथा विलयन को कांच की छड़ से हिलाएँ। अब दोनों बीकर में क्रमशः नमक व शक्कर तब तक डालते जाएँ जब तक उनका घुलना बंद न हो जाए। क्या घुलने वाले नमक व शक्कर की मात्राएँ समान हैं? अब दोनों बीकर को स्पिरिट लैंप की सहायता से गर्म करें। क्या अविलेय नमक और शक्कर पानी में घुल गए? अब दोनों बीकर में क्रमशः एक एक चम्मच शक्कर व नमक और डालें। क्या वे भी विलयन में घुल गए? इस क्रियाकलाप से यह निष्कर्ष निकलता है कि एक निश्चित ताप पर किसी विलायक में कोई विलेय उतना ही घुलता है जितनी विलायक की क्षमता होती है। किसी निश्चित ताप पर विलायक के निश्चित आयतन में और अधिक विलेय घोलना संभव नहीं हो तो वह विलयन संतृप्त विलयन कहलाता है। विलेय पदार्थ की वह मात्रा जो उस ताप पर संतृप्त विलयन में उपस्थित रहती है, उसकी घुलनशीलता या विलेयता कहलाती है। यदि विलेयता स्तर से कम विलेय किसी विलायक में घुला हो तो उसे असंतृप्त विलयन कहते हैं। क्रियाकलाप चार में हमने देखा कि किसी ताप पर किसी विलेय के संतृप्त विलयन को गर्म करने पर उसमें और अधिक विलेय घुल सकता है। अब अगर इस विलयन को ठंडा करें तब प्रायः ये अतिरिक्त विलेय घुलित अवस्था में ही रहता है। इस विलयन को उस ताप पर अति संतृप्त विलयन कहा जाता है। अनुकूल परिस्थितियां मिलने पर ही इस अतिरिक्त विलयन के रवे बनते हैं। उदाहरण, चाशनी। शक्कर का पानी में अति संतृप्त विलयन है। क्रियाकलाप चार के आधार पर हम यह भी कह सकते हैं कि एक निश्चित तापक्रम पर अलग-अलग पदार्थों की विलेयता भिन्न-भिन्न हो सकती है। क्या विलयन में विलेय पदार्थ की मात्रा के आधार पर उसे सांद्र या तनु विलयन में विभाजित किया जा सकता है? इसके लिए हमें विलयनों की सांद्रता का ज्ञान होना आवश्यक है। आइए इसे हम क्रियाकलाप द्वारा समझें।